पीए मोधी ने अपने फिटनेस चालेंज वीडियो पर खर्च किये कितने रुपए फाइनली आटी आई से मिला इसका जवाब प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोली द्वारा दिये गए फिटनेस चालेंज को स्विकार करते हुए जो योग का विडियो बनाया था उसके लिए उन्होंने कितना खर्च किया इस पर काफी दावे किये जा रहे थे कॉंग्रेस का दावा था कि इस योग के विडियो को बनाने के लिए कम से कम 35 लाक रुपए का खर्च हुआ है लेकिन अब इस विडियो के सई खर्च की जानकारी आटी आई के द्वारा हमें प्राप्त हुई है दरसल प्रदानमंत्री कारयालाय ने एक आटी आई के जवाब में कहा है कि जून में प्येम मोदी ने जो फिटनेस विडियो शेयर किया था उस पर एक भी रुपए का खर्च नहीं आया है जी हाँ कोई पैसा नहीं लगा उस विडियो बनाने के लिए ये विडियो प्रदानमंत्री ने 13 जून को वराट कोली के चैलेंज सिकार करते हुए अपने ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट किया था इस विडियो में वह चटान पर पीट के बल व्यायाम करते हुए देखे जा सकते हैं नंगे पाओ, पानी में, गास में और पत्थर पर चलते हुए दिखे हैं इस विडियो में उन्होंने काले रंग के कपड़े पहन रखे हैं बता दें कि कॉंग्रेस के सांसत सशीत अरूर द्वारा दावा किया गया था कि पीएम के इस विडियो बनाने के लिए कम से कम 35 लाक रुपे का खर्च हुआ है और उन्होंने 20 करोर रुपे का खर्च किया योगा दिन के दिन एड्स और बाकी अपना प्रचार करने के लिए पीएमो ने इस मामले में डाली गई आर्टी आई में जवाब दिया है कि नरेंदर मोदी ने जो विडियो पोस्ट किया था उसे बनाने के लिए कोई भी खर्च नहीं आया था और विडियो प्रदान मंतरी आवास में ही बनाया गया था आटी आई में जो जवाब प्रदान मंतरी कार्याला इसे मिला उसमें ये भी उलेख है कि वीडियोग्राफी पीएमो के कैमेरा में नहीं की थी और वीडियो बनाने के लिए किसी भी प्रकार का कोई उपकरण नहीं खरीदा गया और कोई भी प्रकार का खर्च नहीं आया आपको पता दें कि फिटनेस चैलेंज केंद्रिय मंतरी राजवर्दन राथोड ने शुरू किया था और विराट कोली को चैलेंज दिया था उसके बाद विराट कोली ने फिटनेस चैलेंज को एकस्ट करते हुए वीडियो पोस्ट किया और फिर उनोंने प्रदान मंधरी को चैलेंज किया और उन् kg कहा के एक वीडियो आप अपने फिटनेस का पोस्ट करें इसी प्रकार हम फिट तो इंडिया फिट चैलेंज के दौरान काफी सारे सेलीब्रिटीज ने अपने फिटनेस वीडियोज पोस्ट किये और एक दूसरे को फिटनेस चैलेंज दिया तो RTI के दौरा ये साफ हो गया कि इस वीडियो को बनाने के लिए PM ने किसी भी प्रकार का कोई एडिशनल खर्चा नहीं किया और कॉंग्रेस के इन दावों को पूरी तरीके से नकार दिया तो दोस्तो आशा करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया बेल आइकन दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए